और वहीं बलरामपुर में राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली और राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण बिलासपुर के दिशा निर्देशन से बलरामपुर में राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया गया। और राष्ट्रीय लोक अदालत के आयोजन से लगभग 1200 लोग लाभान्वित हैं और जिनका जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के अध्यक्ष सिराजुद्दीन कुरैशी के निर्देशन में जिला न्यायालय में निःशुल्क स्वास्थ्य शिविर का आयोजन भी किया गया और स्वास्थ्य शिविर में डॉक्टरों द्वारा उपस्थित लोगों का स्वास्थ्य परीक्षण कर निःशुल्क दवाई वितरण किया गया है। मंदसौर के भानपुरा के भेसोडा मंडी में सत्संग और विवाह समारोह में गोली चल गई और गोली Rampal सेवा समिति के अध्यक्ष को लगी और अस्पताल ले जाते समय उन्होंने दम तोड़ दिया। हमलावर पिस्तल, हथियार और लठ लेकर पंडाल में घुसे थे और पंडाल में तोड़फोड़ और फायरिंग के बाद भगदड़ मच गई और पुलिस ने अज्ञात बदमाशों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया और भानपुरा थाना प्रभारी गोपाल सूर्यवंशी के अनुसार मंडी में भैरव मैरिज गार्डन में Rampal बाबा के अनुयायी ने सत्संग का आयोजन किया था और सत्संग के साथ ही यहां पर एक शादी भी संपन्न करवाई जा रही थी और शादी भानपुरा के हेमंत और राजस्थान के कोटा की रहने वाली सुनीता की थी और रविवार दोपहर में वर वधु विवाह की रस्मों को निभा रहे थे और इसी दौरान अचानक कुछ अज्ञात बदमाश पिस्तल, लठ और तलवार लेकर पंडाल में घुस आए और आते ही बदमाशों ने तलवार लहराते हुए लठ चलाना शुरू कर दिया और जब लोगों ने विरोध किया तो फायर कर दिया गया और फायर होते ही भगदड़ मच गई और अफरा तफरी के बीच मंदसौर के शामगढ़ के जमुनिया गांव के रहने वाले 55 साल के देवी लाल पिता उदय राम मीणा को गोली लग गई और गोली लगते ही वो जमीन पर गिर पड़े। लोगों ने तत्काल उन्हें अस्पताल पहुंचाने के साथ ही पुलिस को सूचना भी दी और अस्पताल में प्रारंभिक इलाज के बाद उनकी हालत को देख उन्हें राजस्थान के कोटा में रेफर कर दिया गया और कोटा लेकर जाते समय रास्ते में उनकी मौत हो गई। और प्रारंभिक पड़ताल में पता चला है कि देवीलाल Rampal सेवा समिति के अध्यक्ष थे और विवाद किस बात को लेकर हुआ अब तक ये सामने नहीं आया। और वहीं पिस्तल से फायर करने वाले की पहचान पुलिस ने चंदू नामक युवक के रूप में की और अभी आरोपी फरार है। और वहीं सागर के बंडा में अजब गजब मामला सामने आया और बंडा थाने में दो पक्ष मारपीट की शिकायत लेकर पहुंचे थे और पुलिस ने कार्रवाई की बात कही और इस पर दोनों पक्ष थाने में बने मंदिर में पहुंचे और यहां पर सच कौन बोल रहा है और झूठ कौन बोल रहा है इसका फैसला गंगा जल से किया गया और दोनों ने अपने सिर पर गंगा जल रखकर अपनी अपनी गलती मानी और फिर सुलह कर ली गई। और बंडा थाना क्षेत्र के ग्राम बूढ़ा खेड़ा निवासी पुष्पेंद्र सिंह लोधी ने पुलिस थाने में शिकायत की थी कि सरपंच पति आमोल सिंह ने मारपीट की और वहीं सरपंच पति अमोल सिंह ने भी पुष्पेंद्र सिंह पर बार बार झूठी शिकायतें कराने का आरोप लगाया था और इसी मामले को लेकर रविवार को दोनों पक्ष बंडा पुलिस थाने पहुँचे थे और पुलिस ने दोनों पक्षों पर कार्रवाई की बात कही और पुलिस की बात सुन कार्रवाई के डर से दोनों पक्ष थाना परिसर में बने राम मंदिर में पहुँचे और यहाँ पुजारी की उपस्थिति में दोनों पक्षों ने बारी बारी से लोटे में गंगा जल लेकर सिर पर रखा और अपनी गलती स्वीकार की। और सरपंच पति अमोल सिंह ने बताया कि पुष्पेंद्र बार बार आरोप लगाकर शिकायत करता रहता था और वो कहता है कि मुझे उसने दस हजार रुपये दिए, लेकिन मुझे दस पैसे नहीं दिए गए और उसने मुझे गाली भी दी थी तो मैंने एक थप्पड़ मार दिया था। और वहीं शिकायतकर्ता पुष्पेंद्र सिंह ने कहा कि अमोल ने उसके पिता का प्रधानमंत्री आवास योजना की लिस्ट से नाम कटवा दिया था और मेरे साथ मारपीट की गई थी। हालाँकि मामले में दोनों पक्षों की गलती स्वीकारने के बाद समझौता हो गया। और वहीं बंडा थाना प्रभारी मानस द्विवेदी ने बताया कि बूढ़ा खेड़ा के एक ही परिवार के दो सदस्यों में आपसी विवाद था और शनिवार को न्यायालय परिसर के सामने दोनों के बीच विवाद हुआ था और मामले में दोनों के खिलाफ प्रतिबंधात्मक कार्रवाई की गई थी और इसके बाद दोनों को थाने बुलाया गया और थाने में आकर दोनों पक्षों ने आपसी सहमति से मंदिर में जाकर राजीनामा कर लिया।